सोची कैसा लगेगा तुमारे घरवालों को जब उन्हें ये पता चलेगा कि किसी एक इंसान के चक्कर में आके तुमने अपनी पूरी संदगी को भरबात कर लिया खुद ही सोच कर देखो ना पहले कितने अच्छे थे हर चीज में पढ़ाई में लिखाई में काम में हर चीज में अच्छे थे तुम लेकिन अब क्या हो गया है तुम्हें न खाने में मन लग रहा है न पीने में न नीद आ रही न चैन और ना ही किसी खाम में मन लग रहा है तुम्हें भी पता है और तुम्हें भी पता है ये चक्कर क्या है ये मांजरा क्या है और तुम खुद भी इस चक्कर से बाहर निकलना रहेगी किसी और को नहीं इसलिए किसी और सी उमीदे लगाना बंद करो और अपने उपर भरोसा करना शुरू करो अरे इतने कमजोर नहीं हो तुम ऐसे तुम्हारी उस चोट को ठीक नहीं कर पाएगा वो कितनी पे अच्छी दवाई दे देदेगा दवाई खाना पड़ेगा समय लगेगा और वो समय तुम्हें देना पड़ेगा उस घाओ को ठीक करने के लिए समय देना पड़ेगा इस बात को याद रखना और जितना बड़ा घाओ उतना जादा समय लगेगा अभी दिए उस घाओ को लेकर बैठे रहोगे और रोना रोते रहोगे कि मेरे साथ ये हो गया मेरे साथ वो हो गया वो मुझे छोड़कर चला गया या चली गई तो हमेशा के लिए ऐसे ही रह जाओगे हर इंसान की जिंदगी में यह दुख तकलीफ है ल लिए सब फॉल्थ हूं की बात है सोचने के बचाए यह सोचो कि अपनी जिंदगी में हांगे किसे बढ़ना है का था ना उसने तुम्त कर दो किस विडियो किस सुनने से कोई मतलम नहीं लेकिन यदि आग हैं अंदर कुछ बनने की कुछ कर दिखाने की तो इस वीडियो को तब तक देखना तब तक देखना जब तक कि तुम्हारा खोया हुआ संबान तुम खुद से वापस न ले लो याद है ना कितना जलील किया गया था तुम्हें तुम्हें तुम्हारी वकाद याद दिलाए गई थी अब ये तुम्हारी उपर निरबर करता है कि तुम्हें भूल जाना है वो सब या फिर उन्हें उनकी वकाद याद दिलाना है मुझे नहीं पता कि तुम खुद का कितना संबान करते थे खुद को कितने इज़त देते थे लेकिन आज के बाद याद रखना खुद का संबान सबसे बहले है यदि तुम्हें लग रहा है कि भूलना मुश्किल है और नहीं भूल पाओगे तो कौन कह रहा है भूलने को मत भूलो अपने आपको आगे बढ़ाओ और इतना आगे बढ़ाओ कि पूरी प्रत्वी पर चाहे वो कहीं भी हो जब तुम सफल हो तो तुम्हारी सफलता की गूंज उसके कानों में सुना ही पड़े तो चलो एक काम करो जिसे भी अपनी सफलता की गूंज दिखाना चाहते हो बताना चाहते हो उसके नाम का पहला अक्षर कॉमेंट बॉक्स में जाके लिखो और अपने आप से वादा करो कि अब तुम नहीं रोगे रोएंगे वो जो तुम्हें रूलाने आए थे यही बात दिल तक पहुची हो तो शेयर कर देना अगले वीडियो